Samsung M31 में WhatsApp Status कैसे डाउनलोड करें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में WhatsApp Status को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको डाउनलोड करना नहीं आते तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, मैं आपको बताऊंगा पूरा तरीका कैसे डाउनलोड किया जाते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले तो एक एप्लीकेशन चाहिए होगा, लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको जाके बता देता हूँ, अगर आप स्टेटस में क्लिक करते हैं तो यहाँ पे दोस्तों कोई भी आपको जो है स्टेटस, ठीक है, डाउनलोड करने के ऑप्शंस यहाँ पे नहीं मिलेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो इस वाले स्टेटस को ही देख लीजिए, यहाँ पे दोस्तों कोई भी ऑप्शंस नहीं है, ठीक है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं कोई भी ऑप्शंस नहीं है डाउनलोड करने का। तो डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आपको चाहिए होगा एक एप्लीकेशन, ठीक है। कौन सा एप्लीकेशन है वो मैं आपको बता देता हूँ। यह वाला application status downloader for WhatsApp, इसको डाउनलोड करके आपको बस परमिशन अलाउ करना है। परमिशन अलाउ करने के बाद सी ऑल पे क्लिक कीजिए। सी ऑल पे क्लिक करने के बाद ये दोस्तों आपको मिल जाएगा यहाँ पे व्हाट्सएप, ठीक है। तो अभी दोस्तों आपको जो भी WhatsApp Status Download करना है वो यहाँ पे क्लिक करें और उसके बाद आपको यहाँ पे डाउनलोड बटन मिल जाएगा। तो डाउनलोड बटन पे जैसे क्लिक करते हैं डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे वो स्टेटस आप डाउनलोड कर सकते हैं जो आपने <clears throat> जो आपने ओपन किया है, ठीक है। तो ओपन नहीं किया है तो दोस्तों आप अगर आप दोस्तों ओपन नहीं करते हैं तो वो स्टेटस आप डाउनलोड नहीं कर पाओगे। तो पहले आपको व्हाट्सएप पर जाना है, उस WhatsApp Status को ओपन करना है। अगर आप शो होना नहीं चाहते कि आपने WhatsApp Status को देखा है तो रीड रिसिप्ट को बंद करते हुए आप जाइए, स्टेटस को देखिए, उसके बाद क्लिक कीजिए और डाउनलोड बटन पे क्लिक कीजिए, ठीक है। उसके बाद ये ओके कर दीजिए और डाउनलोड हो जाएगा। अभी दोस्तों वीडियो डाउनलोड करने का भी सेम तरीका है, सेव करने का भी सेम तरीका है, ठीक है। तो इस तरीके से हो जाते हैं WhatsApp Status Download. उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.